नमस्कार दोस्तों, आज मैं एक सिंपल सी रेसिपी लेके आई हूँ जिसको कि बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही टेस्टी लगता है। ये है kurkuri vindi। इसको बनाना एकदम आसान, बहुत ही सिंपल तरीके से ये बनता है और घर की अवेलेबल सामान में ही बन जाता है ये। और इसको आप साइड डिश की तरह रोटी पराठे के साथ भी खा सकते हैं, चावल के साथ भी ले सकते हैं और इसको ऐसे ही स्नैक्स की तरह भी ले सकते हैं। इसके लिए मैंने भिंडी 250 ग्राम लिया हुआ है। इसको मैंने भिंडी को दो टुकड़ों में बीच में से काट के उसको फिर चीरा लगा दिया है। इस तरह से लंबे स्लाइस में इसको काटना है, तभी ये अच्छे से बन पाता है। तो इसको भिंडी को पहले धो के अच्छे से साफ कर लेना है, सुखा लेना है, फिर कट करना है। और एक बाउल लेना है, उसमें मैंने दो चम्मच चावल का आटा लिया है। आपके पास चावल का आटा नहीं है तो इसमें कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हो आप। इससे इसमें और क्या करना है, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट मिलाया है मैंने, और साथ में हल्दी, लाल मिर्ची का पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला का पाउडर डालना है और नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है। और अब ये सब सामानों में हम भिंडी को मिलाएंगे, आधा आधा करके भिंडी मिलाएंगे, एक साथ सब मिलाएंगे तो कोट होने में प्रॉब्लम होगा। अभी हमको इसको हल्के हाथों से मिला के सारे मसाले के साथ इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। और ज़रूरत पड़ेगी अभी हमें थोड़ी सी पानी की, क्योंकि ये ड्राई रहता है चावल के आटा वगैरह, तो कम ही पानी देना, बिल्कुल ज़्यादा नहीं देना, जस्ट कोटेड हो सके, अच्छी तरह से भिंडी से चिपक सके उतना ही पानी देना है। अब दो चम्मच के करीब इसमें पानी लगेगा। अब डाल दिया है पानी। अब इसको अच्छी तरह से हाथों की मदद से हमें मिला लेना है। देखिए अच्छे से मिल गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता कटा हुआ डाल देंगे, इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब धनिया पत्ता डालने के बाद इसको एक बार अच्छे से और मिला देंगे और फिर इसको हम तवा पे सेलो फ्राई करेंगे। तवा गरम करके इसको फ्राई करना है। मैंने एक बड़ा चम्मच तेल इसमें फैला दिया है। अब सारे भिंडी को इसमें फैला देंगे हम। इस तरह से अलग अलग रख के फैलाना है हमें। देखिए सारा भिंडी फैला दिया है मैंने। अब इसको ढक देंगे। एक से दो मिनट के लिए ढकना है, क्योंकि हमारा भिंडी जो था पूरा कच्चा था तो थोड़ा सा पकने में टाइम लगेगा, इसीलिए हमें इसको ढक के पकाना है। पहले तो तेज आंच रखेंगे, थोड़ा सा फिर कम कर देंगे लो मीडियम फ्लेम पे। अब हमारा भिंडी अच्छे से पक चुका है, ज़्यादा टाइम लगता नहीं है इस भिंडी को पकने में। अभी हम पीछे की तरफ से इसको पलटा देंगे। दोनों तरफ से इसको कुरकुरा होने तक सेकना है। और जब पलटाएंगे अब उसके बाद इसको ढकने की ज़रूरत नहीं है, वो वैसे ही पक जाएगा। अच्छे से दोनों तरफ कुरकुरा होने देना है, तभी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है।
अभी लो मीडियम फ्लेम पे ही गैस को रख के इसको कुरकुरा होने तक फ्राई होने देना है इसी में। इसी तरह से हमें बाकी सारियों को भी बना लेना है, फ्राई कर लेना है। बहुत ही आसानी से ये बन जाता है। अब आप अगर लंच या डिनर की प्रिपरेशन भी कर रहे हो, सबको निकाल के सर्व करने की सोच रहे हो और तभी भी इसको बना लोगे तो ये तब तक जब तक आप सर्व कर लोगे खाना तब तक ये बन के रेडी भी हो जाता है गर्मा गर्म, क्योंकि इतना कम टाइम में ये बन जाता है और बहुत ही फटाफट बनता है, इसीलिए अच्छा लगता है। टाइम कम लगता है, बस भिंडी काटा, इसको मिलाया और फटाफट से हो जाता है। तो आप लोग ज़रूर एक बार इसको ट्राई करके देखिए, टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। नॉर्मल भिंडी खा खा के अगर बोर भी हो गए हो तो इस तरह से भिंडी बनाओ तो बहुत ही अच्छा लगता है। आप लोग एक बार ज़रूर इसको ट्राई करके देखना। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलना। Thank you.